Hello students, welcome to drawing support channel. आज हमारा टॉपिक है construct an angle of 125 degree. 125 degree angle कैसे CONSTRUCT कर सकते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले एक लाइन लेना है। ये हमारा ए बी लाइन। अभी पेंसिल COMPASS के मदद से पहले 90 degree angle ड्रॉ करेंगे। तो देखिए, कोई भी एक सुइटेबल रेडियस लेके ए पॉइंट पे पेंसिल COMPASS को बिठाना है। ए पॉइंट पे पेंसिल COMPASS को बिठा के एक आर्क ड्रा करना है। एंड नेक्स्ट ये जो पॉइंट मिला, ये पॉइंट पे पेंसिल COMPASS को बिठा के ये रेडियस को चेंज नहीं करना है, ये पेंसिल COMPASS का जितना डिस्टेंस है इसको चेंज नहीं करना है। ये पॉइंट पे पेंसिल COMPASS को बिठा के एक कट इधर एंड नेक्स्ट ये पॉइंट पे पेंसिल COMPASS को बिठाना है, एक कट इधर एंड एक आर्क इधर ड्रा करना है। And next same measurement, measurement को कोई चेंज नहीं करना है। ये पॉइंट पे पेंसिल COMPASS को बिठाना है, ये पॉइंट पे पेंसिल COMPASS को बिठा के एक आर्क इधर ड्रा करना है। तो देखिए एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिला, ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट एंड ए पॉइंट, ये दोनों पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन ड्रा करना है जो हमारा 90 degree angle बन जाएगा। तो देखिए ये हमारा 90 degree angle बन गया है। तो इसका नेमिंग कर देते हैं C, angle C A B is equals to 90 degree and ये है पॉइंट पी। अभी पेंसिल COMPASS के मदद से ए पी ये डिस्टेंस को मेजर करना है। तो देखिए ये डिस्टेंस को मेजर करके ये पॉइंट पे पेंसिल COMPASS को बिठाना है। ये पॉइंट पे पेंसिल COMPASS को बिठा के एक आर्क इधर ऐसे एक आर्क ड्रा करना है। एंड नेक्स्ट ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट पे पेंसिल COMPASS को बिठा के एक आर्क इधर ड्रा करना है। तो देखिए एक इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिला, ये intersecting point and A point, ये दोनों पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन ड्रा करना है। तो इसका नेमिंग कर देते हैं डी। तो एंगल डी ए बी, ये जो एंगल क्रिएट हुआ एंगल डी ए बी, ये है 125 degree. तो देखिए angle D A B, angle D A B is equals to 125 degree. तो चलिए ये एंगल को चेक कर लेते हैं।
तो देखिए ये है 90 degree एंड ये 120 degree, ये 120 degree एंड ये 125 degree. तो angle D A B ये है 125 degree angle. So thank you students. अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।